ही एवरीवान वालकम बैक टो अवर यूटूब चानल सो आज मैं यहां पर आपके साथ बहुत ही प्यारी प्यारी बेबी लेंगे की डिजाइन शेयर कर रही हूं जिसके फुल कटिंग और स्टिचिंग आपको मेरे चैनल पर देखने को मिल जाएगी मैंने अलग अलग प्ले तो यहां हमारे जो वर्फ स्ट लैंगा है यह ओर गैंजा में हमने बनाया है और काफी प्यारा साइस का फ्लेयर है बैक accordance में इसमें लास्टिक एड़ किया है है फ्रंट में हमारा बल डिजाइन है और फ्लैर इसका बहुत ही प्यारा है और इसके सास्थ जो हमने बीड बन है तो यह हमारा इसका ब्लॉज है बैक में इसमें हमने नोड डिजाइन डालावा है यह देखिए एक तरह से बैक डिस पैटन में है बहुत ही प्यारा सा है और नेक पर हमने आपे हुक लगाया है तो इसकी कटिंग और स्टिचिंग आपको मेरे चैनल पर देखने को मिल जाए च्जाए जो काफी पैया नेट पे sequencing work में है इसे भी हमने pleat 립 में बनाया है और sequencing work कियावा इसमें पिस्ता ग्रेन में है यह और इसकी ज़ो ब्लॉज है वो भी काफी प्यारी है यह देखिया इसमें हमनेे sleeves बोट किया है और front में हमने round neck रखावा है back में इस तरह से ये dory design का है ये so बहुत ही प्यारा से ये बन के आया है आपको कौन सा design सबसे ज़्यादा पसंद आएगा मुझे comment करके जरूर बताईएगा और इसकी cutting and stitching video की link description box में दीवी है जाके देखिएगा जरूर तो चलिए next अपने लहंगे के और बढ़ते हैं so जो हमारा next लहंगा है इसे हमने full umbrella pattern में बनाया है तो full flare है इसमें और नीचे में हमने जो इसमें ken ken patti होती है वो add kiwi है डोरी वाली है ये लहंगा और इसकी जो blodge है वो हमने बनाई है heldra neck में back में इसमें ये देखिए heldra neck है back side में जो इसका है na knot design है और ये net में हमने यूज करके से बनाया है और इस तरह से ये zigzag pattern में हमने बनाया है बहुत ही प्यारा सा ये पहनने पर इसका जो लूग काता है so इसके cutting और stitching अगर आप देखना चाहते है तो link नीचे description box में दीवी है जाके ज़रू देखिएगा तो चलिए बढ़ते हैं अपने next लेंगे design की और so हमारा जो next लेंगा है ना वो ये हमारा लेंगा है ये हमने semi umbrella में बनाया वा है front में belt डाला वा है back side में लास्टिक है ये आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा और नीचे इसके भी हमने केंगें पट्टी लगा के इसे complete किया है बहुत ही प्यारा देखने में आता है ये और इसके साथ जो हमने blotch बनाया है वो different color में मिंस जो हमारा design है उसके according यहाँ पर हमने दो fabric यूज करके मिंस एक लहंगे का और एक अलग से fabric लेके बनाया वा था ये देखिए इस तरह से हमने ये blotch बनाया है ठीके back में इसमें hoop लहेगा और इसका ये blotch है आपको कैसा लगा मुझे comment करके जरूर बताईएगा जो चलिए बढ़ते हैं अपने next लहंगे की design के और तो हमारा जो next लहंगा है इसे भी हमने semi umbrella में बनाया है इस तरह से और side hooks में हमने डाला वा है इस तरह से और इसके साथ हमने एक high low pattern में फ्रॉक बनाया है नेट का जो इसका जो look है ना बहुत ही प्यारा आता है इसके साथ इसके साथ हमने यह वाला mirror work में हमने fabric लिया था बनाने के लिए टॉप में बस हमने अस्तर यूज किया है और नीचे का फ्लैर में अस्तर यूज ने किया है और इसे scratch outfit है तो इसकी भी लिंक आपको description box में देखने को मिल जाएगी और बहुत ही प्यारा से ये बनके आया है तो चलिए बढ़ते हैं अपनी next design की और तो ये जो हमारा next लहेंगा है ना ये भी scratch outfit हमने बनाया है इसमें भी back में elastic हमें डाला है side hook डाला है इस तरह से और हमने इससे लटकन से इसमें डालकर किसे इसका DJP k Ocean को और भी प्यारा बनाया है और साथ ही इसमें हमने go Legends on Go a Paddy work इस तरह से किया है जो हमने scratch में देखा था उसके according हम ने ये लहंगा बनाया वह है और इस के साथ हमने यह वाली ब्लॉज बनाई वी है और साइड में रुफल डिजाइन इस तरह से डालावा है और यह ब्लॉज को कंप्रेट के बहुत जादा आप रहएबी नहीं रखा आप किस टाइब की डिजाइन की कटिंग और स्टिचिंग देखना चाहते हो वह भी आप मुझे कमेंट में को अधा सकते हैं सारे लहंगे की डिजाइन मैंने आपके साथ शेयर की जितना रिसेंट में मैंने बनाया वा था होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और हलफफुल रहा होगा आप किसी भी की कटिंग और स्टिचिंग देखना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाल रखी है जाके जरूर देखिएगा और चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बैल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा क्योंकि आने वाली हर अपडेट आपको ही से मिलती रहेगी और हो सके तो मुझे इंस्ट्राग्राम पर भी फॉलो कर लीजिएगा लिंक डिस्क्र